आज हम भाशा अभ्यास के सुबह, सुबह, पार्ट बारा, 12th lesson, पोएम, बिफोर वीजियो में आपने पोएम को पढ़ा, और आज हम भाशा अभ्यास के बार में जानेंगे सुबह, पोएम से संबन्दि, नमबर बन, दी गई कविता को सही शब्द चुम कर पूरा कीजिये, दी जाओलार पोएम से लाएम, चूज दा थरेक्ट वोड और अग्प्लीट दा पोएम लाएम, से ये, वट इस फर्स्ट वीजियो में पिंक बॉक्स, हैल बॉक्स इस गिवन हेर, वोड्स अगिवन हेर, म उसका होना, बागों में कलिया, यहां बड़ी को, सुबा हुई, डैश, चहकी, चहकना मतलब चिर्पिंग, मौर्णिंग कौन चिर्पिंग करता है, बॉर्ड, बॉर्ड को क्या कहते है, चिडिया, चहकी, सुबा हुई, चिडिया, चहकी, है न, सुबा हुने पर कौन चिर् चहकी, डैश महकी, क्या महकी, बागों में कलियां, मतलब गार्डेन में बर्ड्स जो होते हैं वो फ्लर बन जाते हैं, बागों में कलियां महकी, उठ जारे डैश, रात को सोने के बाद हम क्या सुबा उठते हैं न, तो उठ जारे डैश, मुन्ने प्यारे, उठ जारे मुन्ने प्यारे, डैश, आखें मलरे, मुस्काओना हस्ते हुए आँखों को मल करके उठनी चाहिए देखो फिर्चे में पड़ती हूँ सुबा हुई चिडिया चहकी बागों में कलिया महकी उठ जारे मुन्ने प्यारे मुस्काओना आँखे मलरे सुबा कैसी होती है कवितामी से कोई तीन पंक्तियां चाट कर लिखिये एरली मॉर्निंग सुबा कैसे होता है पोयम में से एनी त्री लाइन्स सुबा भली होती है सुबा और क्या होती है ठंडी हवा चलती है सारी कलियां खिल जाती है तो सुबा सुबा कैसी होती है भली होती है भली का मतलब क्या अच्छी है कि एरली मॉर्निंग अच्छा होता है ना फाइव अक्लॉक फाइथर्टी देखो तो बहुत अच्छा होता है ठंडी हवा चलती है, सारी कलियां खिल जाती है, जो भी बर्ड्स होते हैं वो फ्लर्ड बन जाते हैं, अब देखो, दिये गए शब्दों के समान अर्थ वाले शब्द छाट कर लिखिये, तो यहां पर सेम मेंनिंग वर्ड, समान अर्थ वाले, मतलब सुरज का और भी नेम सोहता है, सुरज का क्या नेम सोहता है? सुर्य, रवी, सुर्य, यह तीनों एक ही हैं, सुर्य के बहुत सारे नेम सोते हैं, यहां पर जो आप्शन्स दिया गया है, Choose the correct option and right सूरज, सूर्य, रवी इसी तरह धर्ती, धर्ती को और क्या कहते हैं? भूमी धरा, देखो भूमी धरा धर्ती को और क्या कहते हैं? भूमी धरा Next, हवा, हवा का और क्या नाम है? वायू पवन, यहापर देखो वायू पवन पिसे एक बाद सूरज को क्या कहते हैं? सूर्य, रवी धर्ती, भूमी, धरा हवा, वायू, पवन Next, विलोम शेप्द चांट कर लिखें, आपोजिट्स विलोम शेप्द का मतलब क्या है? आपोजिट्स आपोजिट चांट कर लिखना होगा चांट कर मतलब, choose the correct opposite word and right here देखो, सबसे पहला वाला क्या है? पुराना, दुख, प्रेकाश, आलेस, गुण पुराना मतलब old दुख का मतलब क्या है? sad प्रेकाश का मतलब क्या है? light आलेस, laziness, गुण अच्छा मतलब quality अगेरा तो अंधकार, अंधकार मतलब डार्कनेस तो डार्कनेस का opposite word क्या है? light देखो, यहां पर प्रेकाश देखो ने? मेहनत, hard word hard word का opposite क्या है? आलेस, laziness सुख, happy sad, दुख दुख नया, new पुराना, old पुराना, दुर्गुण bad quality, गुण अच्छा quality देखो, फिर इसे अंधकार, प्रेकाश मेहनत, आलेस सुख, दुख नया, पुराना दुर्गुण गुण यहां पर देखो कविता के आधार पर नीचे दिये दे शब्दों के लिए सही शब्द छाट के लिखो कविता के आधार पर आधार मतलब according to the poem choose the correct word and write here, dash कहानी, नई नई कहानी dash स्वर मीठे मीठे स्वर थंडी हवा dash हवा थंडी हवा dash कलिया सारी कलिया देखो मीठे नई थंडी सारी choose the correct word and write in the blank फिर से एक बार नई कहानी कैसी कहानी नई कहानी हर एक सुबह हम नई कहानी को रचते हैं dash स्वर मीठे स्वर सुबह सुबह कान से स्वर बैथे हैं पक्षियों के मीठे स्वर थंडी हवा सुबह सुबह कैसी हवा चलती है थंडी हवा खिल जाती है सारी कलिया सारी all birds जो होता है वो फ्लार में बदल जाता है तो ये है बच्चों अच्छी तरह से परो, सीखो, धन्यवाद